बेमितरा शायर में मेले तीन Corona Positive वौर्ड नमबर साथ सील बेमितरा जिले में दो सब्सक्राइब के लॉक। लगने के पहले ही गिन मोबटा रोडमें इसे बिजली ओफिस के पीछे तीन लोगों के Corona Positive होने के मामले सामें आई हिं ये तीनों मरीज positive आने के बाद होटकमांक साथ वा आसपास के इलागों को पूरी तरह सील किया गया है जिन में एक मरीज जो की नगरपाली का में राजस वदिकारी के रूप में रहकर रिटायर हुए है उम्र अधिक होने की वज़ा से उन्हें राइपर किया गया है जिसमें तीन लोगों की रिपोर्ट positive आया है मरीज बेरला होस्पीटर में कमपाउडर के रूप में कारे रथ है तैसिलदार अजय चंद्रबंशी ने जानकारी दी कि जांच तीन संपर्क में आये अन्य लोगों की जांच जारी है कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लोगों की मांग है कि आसपास के सभी संद्र जोगों की जांच तत्कार सुनेक्षित की जानी चाहिए ताकि अन्य लोगों तक इसमामारी के परसार पर लगाम लगाई जा सके बताया जा रहा है कि तीनों मरीजों का टेस्ट रिजल्ट आने तक को रिटाइन रहने की हिरायती गई थी उसके बावजूद बे लगातार आसपास के लोगों के संपर्क में आते रहे जिसकी बजा से उनके कोरोना पॉजिटिव होने की खबर से आसपास के लोगों में काफी डर का महौल उत्पन हो गया पास में बिजली आफिस होने की बजा से भी उस लाके में लोगों की आवाजाई अधिक है इन सभी परिस्तियों को देखते हुए परशाशन को इस मामले को गंभीरता से ले न ठाई है जिससे शहर में इस अंकट को और बाढ़ने से सदकार रोका जा सके जी बताएं बेमेत्र के वार्ड नमबर साथ में जो है न वो कोरोना पाजिटिव पाया गया सब्सक्राइब बाकी दो लोग हमारी डिश्टिक हॉस्पिटर में जो गोविड सेंटर हाल में बना है कि यह बताएं कि यह कहीं बाहर से आये थे या संग्रमन से यहीं से फैला में जो साही हॉस्पिटल है उनमें रड़का काम करता था उसी संपर किमाये और जो सत्तर वर्सी बुजूर्ग है वो घर का मालिक था वो बच्चे के संपर किमाये तुन को इतना करता है